Hello friends, welcome to Ssc coaching centre. दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही ट्रिकी और बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, ठीक है। यहाँ पे हम देखेंगे पश्चिम की ओर बहने वाली नदियां और ट्रिक से देखेंगे, ठीक है, पूरा ट्रिक देखेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे लिखा हुआ है समानता, यानी कि इसकी जो ट्रिक है समानता है। तो मैंने सा को देखिए लिख लिया है, सा से आने वाला, मां से आने वाला, ना से आने वाला और ता से आने वाला, ठीक है। तो जो सा से आने वाली नदी है वो है साबरमती नदी, ठीक है, साबरमती नदी है सा से आने वाली, साबरमती नदी। मां से आने वाली है माही नदी, मां से आने वाली माही नदी, ठीक है। अब इसको याद रखना तो बहुत आसान है, समानता बहुत एक आसान सा शब्द है जिसे आप याद रख सकते हैं, समानता। और सा से साबरमती नदी, मां से माही नदी, ना से नर्मदा नदी, ठीक है, नर्मदा नदी। और ता से आ जाएगा ताप्ती नदी, ता से आ जाएगा ताप्ती नदी। चलिए यहां पे मैं क्लियर कर दूं। सबसे पहला पॉइंट इसके बारे में, पश्चिम की ओर ये बहने वाली नदियां हैं। सबसे पहली बात, ये नदियां पश्चिम की ओर, पश्चिम की ओर बहती हैं, पहली बात। दूसरा पॉइंट है इसमें, ठीक है, दूसरा पॉइंट है यही वो नदियां हैं जो खंबात की खाड़ी में गिरती हैं, ठीक है। ये नदियां यहां लिख देता हूं, ये नदियां, ये नदियां खंबात, खंबात की खाड़ी में गिरती हैं, ठीक है, खंबात की खाड़ी में गिरती हैं। और एक और पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट तीसरा, वो है नर्मदा और ताप्ती नदी डेल्टा बनाती है, ये बात याद रखना। एक नर्मदा और ताप्ती नदी, ताप्ती नदी डेल्टा, डेल्टा बनाती है, डेल्टा बनाती है, और कोई नदी डेल्टा नहीं बनाती। नर्मदा और ताप्ती, यानी कि नर्मदा और ताप्ती ये दोनों नदी डेल्टा बनाती हैं, ठीक है, और कोई नदी डेल्टा नहीं बनाती। तो इसके बारे में ये तीनों प्रमुख बातें याद रखना। और समानता एक ऐसा वर्ड है जिसे आप याद रखेंगे, और ये आप पश्चिम की ओर बहती हैं ये नदियां, साबरमती नदी, माही नदी, नर्मदा नदी, ताप्ती नदी, ये पश्चिम की ओर बहती हैं। नर्मदा नदी और ताप्ती नदी डेल्टा बनाती हैं, ठीक है। ये वही नदियां हैं जो खंबात की खाड़ी में गिरती हैं। तो प्रश्न कैसे भी पूछा जा सकता है कि खंबात की खाड़ी में गिरने वाली नदियों के नाम बताइए, या उन नदियों के नाम बता दो जो डेल्टा बनाती हैं, तो डेल्टा बनाने वाली नदी के बारे में बता सकते हो आप। पश्चिम की ओर जो नदियां बहती हैं उसके बारे में बता दीजिए। तो कैसा भी क्वेश्चन आ जाए आप इसे कर देंगे। चलिए अब देखते हैं आगे।
अब देखेंगे बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियां, ठीक है, इसका ट्रिक है एमपी की गोद में रेखा का कब विलय हुआ, ठीक है, एमपी की गोद में रेखा का कब विलय हुआ, तो एम से आ जाएगा आपका महानदी, महानदी, ये बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियां हैं, एम से महानदी। दूसरा है पी से पेन्नार, पेन्नार, ठीक है, पी से पेन्नार। का से ये ट्रिक बनाने के लिए इसे आप खाली छोड़ेंगे, ठीक है। गोद, गोद से हो जाएगा गोदावरी, ठीक है, गोद से गोदावरी नदी। मैं, मैं को यहां लिया गया है, इसको भी आप खाली छोड़ेंगे। फिर आ जाएगा रेखा, यानी कि आपने किसको खाली छोड़ा, इसको खाली छोड़ा और इसको खाली छोड़ा। ये ट्रिक बनाने के लिए शब्द जो बीच में आ जाते हैं तो आप समझ सकते हैं कि जब इससे कोई नदी हमारी नहीं आ रही तो इसे खाली छोड़ा जाएगा। रेखा से आ जाएगा आपका स्वर्ण रेखा, रेखा से क्या आ जाएगा आपका स्वर्ण रेखा, स्वर्ण रेखा, रेखा भी हो गया। फिर आ जाएगा का, का का मतलब हो जाएगा कृष्णा, का का मतलब कृष्णा। फिर आ जाएगा कब, अब देखो ये का तो इसमें शामिल हो गया ना, अब बा, बा से आ जाएगा ब्राह्मणी, ब्राह्मणी, ठीक है, बा से आ जाएगा ब्राह्मणी, विलय से आ जाएगा बेगई। ये सभी के नाम मैं यहां लिख दे रहा हूं, और हुआ इसको आप खाली छोड़ेंगे, ये ट्रिक बनाने के लिए है। यानी कि बंगाल की खाड़ी में ये गिरने वाली जो नदियां हैं, एमपी की गोद में रेखा का कब विलय हुआ, एम से महानदी, पी से पेन्नार, इसको खाली छोड़ेंगे, गोदावरी हो जाएगा, इसको खाली छोड़ेंगे, स्वर्ण रेखा हो जाएगा, कृष्णा हो जाएगा, बाक आ जाएगा आपका ब्राह्मणी, ठीक है, ब्राह्मणी, विलय से आ जाएगा बेगई, इसको फिर आप खाली छोड़ देंगे। ये बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियों का ट्रिक है और उम्मीद करता हूं कि आपको आसानी से याद हो जाएगा। चलिए अब देखते हैं आगे। अब देखेंगे यमुना नदी, नदी के किनारे बसे प्रमुख शहर। यमुना नदी के किनारे जो प्रमुख शहर बसे हुए हैं उनके बारे में, तो उसका क्या ट्रिक है, दिल में आग, दिल में आग याद रखना बहुत आसान है। तो दिल से हो जाएगा दोस्तों दिल्ली, ये यमुना नदी के किनारे बसा है, सभी लोग जानते हैं, दिल्ली बहुत लोग जाते हैं, मालूम, मालूम है सबको, यमुना नदी वहां पे मिलती है, पुल भी बना हुआ है यमुना नदी का। मां से आ जाएगा आपका मथुरा, ठीक है, मां से आ जाएगा मथुरा, और आग से आ जाएगा आगरा। आपको मालूम है आगरा भी यमुना नदी के किनारे है और आगरा का जो ताजमहल है जस्ट उसके पीछे से, जस्ट उसके पीछे से ही यमुना नदी बह रही है और मथुरा में होकर के जा रही है और ये दिल्ली जा रही है। तो ये यमुना नदी के किनारे बसे हुए प्रमुख शहर हैं, ठीक है, यमुना नदी के किनारे। तो इसका क्या ट्रिक है आप अच्छे से याद कर लीजिए, दिल में आग, दिल से दिल्ली, मां से मथुरा, आग से आगरा, ठीक है, ये यमुना नदी के सहारे बसे हुए प्रमुख शहर। चलिए अब देखते हैं आगे।
अब देखेंगे दामोदर नदी पर स्थित परियोजना, तो इसका ट्रिक है दामोदर के प्रति दादू, दामोदर के प्रति दादू। देखिएगा ये यहां पे मैं आपको याद दिला दे दूं कि दामोदर पर, दामोदर नदी पर स्थित परियोजना, हमें हम क्या ज्ञात कर रहे हैं, दामोदर नदी पर, तो दामोदर नाम तो आना ही आना है, ठीक है। अब इस पे जो ट्रिक बनी है वो यहां से है, प्रति दादू, प्र से ये पा जाएगा, पा से पंचेत बांध, याद रखना पंचेत बांध, पंचेत बांध, ठीक है, ये हो जाएगा पा से पंचेत बांध। ये दामोदर तो नाम लिया गया है, दामोदर नदी पर बना रहे हैं ना हम, तो दामोदर के प्रति दादू, तो प्र से आ जाएगा पंचेत बांध, तीसरे आ जाएगा तिलैया परियोजना, जिनको नाम याद ना हो याद कर लीजिए, तिलैया परियोजना, परियोजना। ये वही क्वेश्चन है जो आपकी रैंक को हाई बनाते हैं एग्जाम में। दासी आ जाएगा आपका दामोदर घाटी परियोजना, दामोदर घाटी परियोजना, ठीक है, परियोजना। अब लास्ट में आपका दू, दू से आ जाएगा दुलहस्ती परियोजना, ठीक है, दुलहस्ती, दुलहस्ती परियोजना। तो क्या सीख रहे हैं हम, दामोदर नदी पर स्थित परियोजना। तो यहां पे आपके पास ये चारों याद करने का सबसे बेस्ट ट्रिक मैंने आपको बता दिया है, दामोदर के प्रति दादू। तो ये दामोदर के प्रति हम याद कर रहे हैं ना, तो प्रति दादू ये ट्रिक बनेगा, जिसमें पा से आ जाएगा पंचेत बांध, ता से आ जाएगा तिलैया परियोजना। देखिए ये कुछ नाम ऐसे हैं जैसे तिलैया परियोजना, दुलहस्ती परियोजना, ये आपको याद करने हैं, एक से दो बार पढ़ने होंगे जिससे कि आपको याद हो जाएंगे। चलिए, जिसने भी हमारे वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया, लाइक कर दीजिए और कमेंट करना है अगर आपको ऐसे और भी वीडियो चाहिए। मैं वैसे तो रेगुलर वीडियोस बना रहा हूं, ऐसे भी क्वेश्चन ट्रिक लेकर के आया हूं, पहले भी मैंने वीडियोस बनाए हैं, तो कमेंट कर दिया करो जिस जिस टॉपिक के ऊपर भी आपको वीडियो चाहिए आपको कमेंट करना है। और हमारी इस मेहनत के लिए एक लाइक तो करके जाना, जितने भी बच्चे वीडियो को देख रहे हैं एक लाइक कर दिया करो, ठीक है दोस्तों, और कमेंट में बता दीजिए। धन्यवाद।